हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार पुलिस में central selection board of constable CSBC ने अग्निक सिपाही मिसकी फायरमैन के भर्ती घोषित कर दिया है। काफ़ी लोग द्वारा काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे थे कि इसमें कितना भर्ती है, तो सबसे पहले जान लीजिए कि टोटल मिलाकर 2380 पद है, जिसमें Male Female दोनों के लिए ये पद है, ठीक। तो इसमें योग्यता क्या होगा, फिजिकल पर मेरिट बनेगा कि रिटर्न पर बनेगा, वेतनमान कितना आपको वेतन मिलेगा, आरक्षण की पद्धति कैसे लागू होगा, Syllabus क्या होगा और शारीरिक दक्षता। देखिए Syllabus के बारे में मैं विस्तृत जानकारी कल मैं आपको देने वाला हूं। कल सुबह Syllabus पर आपको वीडियो मिलने वाला है। वैसे आप आपको Official website पर भी Syllabus मिल जाएगा, जिसमें संशोधित कर नया Syllabus आपको टैब में अपलोड किया गया है। तो चलिए सबसे पहले आपके द्वारा क्या क्या प्रश्न पूछा गया उसका मैं आपको बता देता हूँ, ठीक। सबसे पहला आपका प्रश्न यह था कि यह कैसा जॉब है, कहाँ पर जॉब करना पड़ेगा, लड़के के लिए सेफ जॉब है कि नहीं है, इसमें क्या करना पड़ता है, उम्र की गणना किस तिथि से होगी, Syllabus में क्या बदलाव हुआ है, मेरिट लिस्ट किस, किस पर बनेगा, आरक्षण किसके लिए है, योग्यता क्या है, वेतनमान क्या है, अदर स्टेट वाले फॉर्म भर सकते हैं कि नहीं भर सकते हैं। ऐसे ढेरों सारे सवाल का जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है, तो वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। देखिए ये बहुत दिनों बाद भर्ती आ रहा है। 2012 में ये भर्ती आया था, जिसका एग्जाम 2013 में 15 दिसंबर 2013 को कंडक्ट कराया गया था। उस समय जब यह भर्ती आया था तो टेंथ लेवल पर ही भर्ती था और इसमें Syllabus भी टेंथ लेवल का था, ठीक। लेकिन फिलहाल आप देखिएगा 2018 में भर्ती आया था बिहार पुलिस कांस्टेबल के साथ, फिर उसको रद्द कर दिया गया था। इस बात को ध्यान में रखिएगा, उसमें फायरमैन की भर्ती था और रद्द कर दिया गया था, उसमें Syllabus दूसरा था, ठीक। इस बात को ध्यान में रखिएगा। लेकिन फिर 2021 में ही Syllabus में आपको टेंथ लेवल तक कर दिया है। आगे सभी जितने भी भर्ती आएंगे बिहार पुलिस में वो सभी टेंथ लेवल के होंगे, कांस्टेबल रैंक के, ठीक। इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो ये जो है इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, central selection board of constable आपका Official website है, इस पर फायरमैन वाला टैब यहाँ पर देखिए, फायरमैन सर्विस के आपको टैब है जो इसमें आना पड़ेगा। और आपको Syllabus देखना है तो यहाँ देखिए ये Syllabus वाला देखिएगा, यहाँ पर टैब यहाँ दिया हुआ है Syllabus, तो Syllabus वाले टैब में आइएगा यहाँ क्लिक कर कर, तो ये देखिए लास्ट में जो है ना यही आपका Syllabus है। टोटल इसमें दिया हुआ है क्या क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, ऐसे विस्तृत मैं जानकारी आपको देने वाला हूं कल के वीडियो में Syllabus पर, ठीक। आज हम देखने वाले हैं जो जो आपके द्वारा सवाल पूछा हुआ है कि कौन कौन इसमें फॉर्म भर सकते हैं और कैसा जॉब है। सबसे पहले मैं बता दूं, कोई घबराने की जरूरत नहीं है, बहुत ही मस्त जॉब है, ठीक। बहुत मस्त मैं कह दिया तो बस दिमाग में लगा लीजिए कि बहुत मस्त, ठीक। बिहार पुलिस कांस्टेबल की इसे आपको थोड़ा इसमें आसानी मिलेगा इस बात का कि ऑलवेज आपको बार बार जॉब पर नहीं जाना पड़ेगा। हाँ, हाजिरी लगाना पड़ेगा लेकिन बार बार नहीं, लेकिन उससे थोड़ा खतरा वाला जॉब है, जैसे कि कहीं आग लगता है तो आपको उस समय ट्रेनिंग भी दिया जाएगा, वैसा ट्रेनिंग दिया जाता है कि आप अच्छे से जाकर आग बुझा सकते हैं। तो बस समझिए कि कहीं भी आग जब बुझाने की नौबत आती है तो ये फायरमैन का आपको कांस्टेबल जो है इनको ही बुलाया जाता है, ठीक। बड़े रंग के भी अधिकारी जाते हैं, अगर बहुत ज्यादा ये भी होता है तो वहां पर वो निर्देश देते हैं, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पटना में ये ऑफिस है, आप देखिएगा पटना के गांधी मैदान देखिएगा, उसके बगल में ही बिस्कोमान भवन है, उसके पीछे वाला ही गली धरकर आप अगर आ जाते हैं तो पुलिस लाइन पड़ता है और पुलिस लाइन के ही बगल में ये आपको नया खुला हुआ है। मैं यहाँ पर गया भी हूँ, घुमा भी हूँ, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और इसमें क्या होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऐसे आप जाकर आपको क्या कहीं आग लगता है तो आपको बुलाया जाता है बुलाइए, आपको आग बुझाने जाइएगा। ऐसे ही आपका गाड़ी रहेगा, ये वाला गाड़ी आप देखते हैं ना, ठीक, आपको पूरा हॉर्न के साथ आपको पूरा बजाते हुए निकलते हैं लोग, और ऐसे आग लगता है तो बुझाते हैं, ठीक। और ये वाला आपको गाड़ी मिलेगा। आप काफ़ी ज़्यादा आपको देखिए ये, ये जो सूट बूट आपको है सभी सूट बूट मिलेंगे। आपके पीछे सिलेंडर भी होगा आग बुझाने वाला, कि अगर आपको कोई दिक्कत होता है तो उस तरफ का दस्ताना रहेगा, हेलमेट रहेगा, तो सभी चीज़ मिलेंगे, घबराने की जरूरत नहीं है। आगे हम बात करते हैं अपने Official website पर चलकर CSBC के, और पूरा नोटिफिकेशन डाउनलोड कर मैं बताता हूँ जो आपके द्वारा सवाल पूछा हुआ है, एक एक का जवाब मैं देते चलूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले Official website पर चलते हैं। अपने Official website पर जब आइएगा ना तो आपको क्या करना है, वो करना पड़ेगा, ये फायर जो बिहार फायर सर्विस है इसी टैब में क्लिक करना पड़ेगा। टैब में क्लिक कीजिएगा तो देखिए आज ही के डेट में 22, यहाँ पर देखिए 22 फरवरी 2021 के डेट में आपको नोटिस आया है। इसे डाउनलोड कर लीजिए, आसानी से डाउनलोड हो जाएगा और इसे pdf में खोलिए, ठीक, pdf में खोलिए। ये देखिए मैं आपको बार बार बताया था, 2020 में भी बताया, 2019 में भी बताया था कि ये फायरमैन की भर्ती बहुत से खाली है और भी पोस्ट की भर्ती खाली है। मैं आपको एक विस्तृत आपको वीडियो बनाकर बताऊंगा कि किस किस विभाग में आपको कांस्टेबल के अलग अलग जो टैब है विभाग है उसमें कौन कौन से भर्ती खाली है, मैं आपको अलग उसका जानकारी दूंगा। अगर आप लोग चाह रहे होंगे तो कमेंट बॉक्स में जरूर हाँ लिखिएगा, यस लिखिएगा, तो मैं अलग से वीडियो बनाकर आपको कुछ दिनों में उसका जानकारी दे दूंगा पूरा कि कितने में कितना कहाँ भर्ती खाली है और कब तक भर्ती आ सकता है। ये देखिए ये भर्ती 2020 में ही आने वाला था, लेकिन इसके Syllabus में बदलाव करना था, Syllabus में बदलाव करना था और बीच में आपको चुनाव भी था, तो नया सरकार आया, फिर Syllabus में बदलाव हुआ, कैबिनेट में पास हुआ और टेंथ पर आपका Syllabus कर दिया गया। आगे जितना भी भर्ती आएगा सब टेंथ पर होगा, ठीक, इसकी Syllabus टेंथ होगा। आपको Qualification आपको ट्वेल्थ होंगे। जब ये पुराना भर्ती आया था 2012 में तो इसमें Qualification भी टेंथ थे और Syllabus भी टेंथ ही था, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और इसका एग्जाम भी हुआ था 15 दिसंबर 2013 को, इसका पेपर भी मैं आपको करा दूंगा। उस समय जो लेवल था वो आपको टेंथ ही लेवल का पेपर हुआ था। ये देखिए अंतिम तिथि सबसे पहले जो पूछे थे अंतिम तिथि ये 25 मार्च है 2021, इस बात को ध्यान में रखिएगा। फॉर्म कब से भरिएगा तो ये भरिएगा आपको 24 फरवरी, मीन्स की आने वाले दो दिन बाद आप फॉर्म भरिएगा। ये आपको देखिए नोटिफिकेशन संख्या याद रखिएगा जीरो एक दो हज़ार इक्कीस के अंतर्गत ये आया है। और कौन सा पोस्ट है, अग्निक सिपाही कोटि के, सिपाही कोटि के जो भी पोस्ट होते हैं लेवल तीन का पोस्ट होते हैं और इनको इतना पेमेंट मिलता है, इतना के बीच में पेमेंट मिलेगा। और मैं आपको बता दूं कि तीस हजार एवरेज मानकर चलिए, तीस बत्तीस हजार के करीब आपको पेमेंट मिलेगा, ठीक, शुरुआती में, ठीक। आगे चलते हैं, टोटल देखिए, टोटल आपको तेईस सौ अस्सी पद है। अब कुछ जानकारी यहाँ पर मैं आपको दे देता हूँ, आगे जैसे जैसे बढ़ते जाऊंगा मैं आपको जानकारी देते चलूंगा। Qualification में मात्र इंटरमीडिएट चाहिए। ये देखिए इससे पहले जब भर्ती आया था 2012 में तो उसमें टेंथ पर बहाली किया गया था। काफ़ी अभ्यर्थी भी मेरे हैं जो कि टेंथ पर बहाली कर कर उसमें है, अभी फायरमैन के जॉब कर रहे हैं और बहुत अच्छे तरीका से जॉब कर रहे हैं, इस बात को ध्यान में रखिएगा, ठीक। तो ये अभ्यर्थी की शैक्षणिक योग्यता टेन प्लस टू आपको होना चाहिए, मीन्स की इंटरमीडिएट होना चाहिए, ठीक। और इनका जो आपका एज होगा, ये मैट्रिक के जो सर्टिफिकेट होता है ना, एज आपका उम्र उसी से आपको गणना होगा। और एज कब से गणना होगा ये बात ध्यान में रखिएगा, कभी भी एज गणना कीजिएगा ना तो इस साल से नहीं, आपको एक अगस्त 2020 से गणना करना है। एक अगस्त 2020 से पहले आपको क्या उम्र होना चाहिए, तो अलग अलग कैटेगरी में देखिए उम्र होना चाहिए। जैसे कि सामान्य वर्ग के जो अनारक्षित वर्ग आते हैं जिसमें महिलाएं पुरुष दोनों आते हैं, इनके 18 वर्ष आपको क्या होना चाहिए, मिनिमम मिनिमम 18 और मैक्सिमम 25 वर्ष होना चाहिए। वैसे पिछड़े वर्ग और अत्यंत पिछड़े वर्ग के पुरुष के लिए क्या होना चाहिए, 18 वर्ष और 27 वर्ष आपको 18 मिनिमम आपको मैक्सिमम आपको 27। पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग की महिलाओं के लिए न्यूनतम आपको 18 वर्ष है, अधिकतम 28 वर्ष है, ठीक। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए आपको 18 वर्ष न्यूनतम है और 30 वर्ष अधिकतम है, ठीक। और जो आपको पहले से होमगार्ड में है उनको पाँच वर्ष की छूट दिया जाता है, ये आपको ध्यान में रखिएगा, ठीक, ये बात ध्यान में रखिएगा। अभ्यर्थी के शारीरिक मापदंड, शारीरिक मापदंड में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, थोड़ा भी अगर हाइट कम होगा तो आपको छाट दिया जाएगा, इसमें कोई छूट नहीं मिलता है। आपको बहला फुसला कर बहुत लोग फॉर्म भरवाएंगे कि एक इंच दो इंच छूट मिल जाएगा, मुझसे पैसा दे देना, ये करवा दूंगा, ये गलती काम कभी मत करिएगा, कभी नहीं हाइट में छूट मिलता है। CSBC द्वारा जो भी भर्ती मिलता है वहाँ पर अच्छे तरीका से हाइट को मेजरमेंट किया जाता है। यहाँ पर देखिए ऊंचाई जो हो जा, होना चाहिए अनारक्षित और समान वर्ग के पुरुष के लिए, पुरुष के लिए ये एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए। अत्यंत आपको जो पिछड़ा वर्ग है पुरुष, और यहाँ पर अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए जो पुरुष है उनका हाइट जो होना चाहिए ये भी देखिए ये 160 सेंटीमीटर होना चाहिए। और अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुष के लिए 160 सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक। और सभी वर्ग की महिलाओं के लिए 155 सेंटीमीटर होना चाहिए हाइट, तो हाइट जरूर आपको फॉर्म भरने से पहले मेजर कर लीजिएगा, ठीक। सीना फुलाना है सिर्फ पुरुष के लिए, और सभी लोग अच्छे से सीना फुला देते हैं, इसमें कोई आपको बताने की जरूरत नहीं है, सभी कैटेगरी कभी सीना में कोई फेल नहीं होता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। महिलाओं के लिए कोई सीना फुलाना नहीं है। महिलाओं के लिए न्यूनतम जो कि ये अड़तालीस किलो वजन होना चाहिए, इसकी इनका जो वजन वेट होना चाहिए अड़तालीस के जी। नियुक्ति की प्रक्रिया में क्या होता है, नियुक्ति की प्रक्रिया में प्रथम चरण होता है जो लिखित परीक्षा होता है, और लिखित परीक्षा के देखिए ये देखिए लिखित परीक्षा का स्तर बिहार विद्यालय समिति जो है टेंथ लेवल का मैट्रिक या समस्त स्तर का होगा, सात शब्द दिया हुआ है जिसमें सौ अंक होगा और आपको सौ प्रश्न होंगे, वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे, और यहाँ पर एक प्रश्न के लिए एक अंक दिया जाएंगे, कोई भी निगेटिव इसमें नहीं होगा, और टोटल आपको दो घंटे का समय मिलेगा, ठीक। तो ये आपको सिंपली याद रखिएगा, रिटर्न आपको देना होगा, रिटर्न पास कीजिएगा तभी आप फिजिकल में जाइएगा। अब आगे चलते हैं, ओएमआर सीट वाला आपको रिटर्न देना होगा। अब आपके पाठ्यक्रम में ये आपको सभी सम्मिलित होंगे, आपके पाठ्यक्रम में Syllabus में आपको मैं शॉर्ट में बता देता हूँ। जैसे हिंदी के प्रश्न आएंगे आपको सात से आठ, अंग्रेजी के आपको सात क्वेश्चन रहेंगे, गणित के दस क्वेश्चन रहते हैं, सामाजिक विज्ञान जैसे इतिहास भूगोल नागरिक शास्त्र और अर्थशास्त्र से मिला लिया तो चालीस से पैंतालीस क्वेश्चन रहते हैं, विज्ञान से तो टोटल तीस क्वेश्चन रहते हैं। और यहाँ पर इस बार समाज की घटनाएं में इसकी करंट अफेयर से भी रिलेटेड क्वेश्चन आपके पाँच से छः क्वेश्चन मिलेंगे, ठीक। बिहार से भी कुछ रिलेटेड क्वेश्चन रहता है। लिखित परीक्षा में तीस परसेंट आपको लाना ही नहीं तो फेल हो जाइएगा। और लिखित परीक्षा में अंतिम मेधा सूची नहीं होगा, लिखित परीक्षा में क्या होगा कि लोग पास किए जाएंगे और वो आपको मेरिट बनता है उसमें भी, लेकिन पास किए जाएंगे। और जो आखिरी जो मेरिट बनता है आपको वो याद रखिएगा, वो आपको फिजिकल पर होता है, ठीक। तो ये बात ध्यान में रखना है, फिजिकल पर ही आपको फाइनली है और फिजिकल में ही नंबर आपको देखिए ये है कि फिजिकल का जो नंबर होता है ये सौ अंकों का फिजिकल होता है और इसी पर नंबर आपको ज़्यादा लाना पड़ता है। जो भी सबसे पहले रिटर्न पास करते हैं उन्हीं का फिजिकल होता है, ठीक। जिसे दौड़ में पचास अंक मिलता है, पुरुष आपको आपको देख सकते हैं अधिकतम छः मिनट मिलता है इनको, और एक मील दौड़ना होता है, अब वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर एक मील को कहा जाता है, इसके सोलह सौ मीटर को, ठीक, छः मिनट से ज़्यादा नहीं मिलेगा। वही महिलाएं में देखिए एक किलोमीटर दौड़ना होता है, इनको पाँच मिनट मिलेगा और ये बहुत जल्दी भर्ती पूरा किया जाएगा, इस बात को भी ध्यान में रखिएगा, ठीक। तो आगे चलते हैं, गोला फेंक में पच्चीस अंक होता है और पच्चीस अंक अब सोलह पौंड का गोला न्यूनतम अब देखिए सोलह फुट पुरुष को फेंकना होता है, नहीं तो वो आपको क्या होगा बाहर के रास्ता दिखा दिया जाएगा। अगर ज़्यादा फेंकते हैं तो ऐसे आपको नंबर मिलता है। इस पर मैं अलग से विस्तृत वीडियो जानकारी दे दूंगा, काफी लंबा नहीं तो वीडियो हो जाएगा। बारह पाउंड का गोला बारह फीट मिनिमम फेंकना होता है, ये आपको किसको तो महिलाओं को फेंकना होता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा, ठीक। ऊंची कूद भी होता है, ऊंची कूद जो होता है पुरुष के लिए आपको चार फीट है मिनिमम और महिलाओं के लिए तीन फीट है, ठीक। तो ये आपको तो पहले भी जान रहे होंगे जो भी फॉर्म या भरते होंगे, ठीक। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। मेधा सूची देखिए, मेरिट लिस्ट किस पर बनेगा, तो मेधा सूची जो बनेगा शारीरिक दक्षता परीक्षा में तीनों स्पर्धाएं दौड़, ऊंची कूद और गोला फेंक पर प्राप्त अंकों के आधार पर बनेगा, ठीक। ये बात ध्यान में रखिएगा। आखिर ये Syllabus क्यों बदलाव किया गया, तो देखिए टेन प्लस टू लेवल का जो Syllabus था, आप दो बात ध्यान में रखिएगा, इसका बार बार हम लोग भी डिमांड उठा रहे थे और ऐसा हुआ भी। यहाँ पर देखिए टेन टेंथ लेवल का जो Syllabus होगा तो क्या होगा, इसमें वो भी स्टूडेंट पास होंगे जो कि फिजिकल में सही होते हैं और जो पढ़ने में ठीक ठाक होते हैं वो पास हो जाएंगे। और फिजिकल पर आपको जब मेरिट बनाना ही है तो Syllabus ट्वेल्थ का रखना की क्या जरूरत है। ट्वेल्थ का Syllabus तो आपको बीपीएससी में भी नहीं मिलता है। बीपीएससी का क्वेश्चन मिलाइए और बिहार पुलिस कांस्टेबल का क्वेश्चन मिलाइए, आप कहिएगा कि ये तो कांस्टेबल वाला क्वेश्चन बहुत हार्ड है। आप देखिएगा साइंस का पेपर तो दिमाग चकरिया जाएगा, इसलिए बार बार डिमांड उठाया जा रहा था कि Syllabus थोड़ा ईजी किया जाए। हाँ, कट ऑफ अब बढ़ेगा, नो डाउट कट ऑफ बढ़ेगा। अगर CSBC कड़ाई से एग्जाम लेता है तो पढ़ने वाले सभी स्टूडेंट का इसमें से आराम से रिजल्ट दे देंगे, ये बात ध्यान में रखिएगा। आगे चलते हैं। रिक्तियों की संख्या जो है यहाँ पर पूरा दिया हुआ है तेईस सौ अस्सी जो आपको है पद, समान वर्ग में आपको दिया हुआ है नौ सौ संतावन में से छः सौ चौंसठ जो है ये आपको पुरुष के लिए है, महिलाओं के तीन सौ तैंतीस है। देखिए आरक्षण कैसे होता है, तो तीन परसेंट आपको पिछड़े वर्ग की जो महिला है उनको आरक्षित हो जाता है, ठीक। और जो आपको फिर संतानवे परसेंट सीट बचता है उसमें से पैंतीस परसेंट सीट सभी कैटेगरी के गर्ल्स के लिए आरक्षित हो जाता है, ठीक, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो जैसे जैसे मैं आपको बताते चल रहा हूँ, जैसे जैसे आपके द्वारा पूछा हुआ है, टोटल जो सीट देखिए तेईस सौ अस्सी सीट है। इतना रोक कर वीडियो देख लीजिए अपने अपने कैटेगरी में, नहीं तो वीडियो लंबा हो जाएगा, ठीक। पहले भी वीडियो में जानकारी दे दिया हूँ। तेईस सौ अस्सी सीट है, जिसमें से चौदह सौ सतासी जो सीट है ये पुरुष के लिए है और आठ सौ तिरानवे जो है ये महिलाओं के लिए है। अब यहाँ पर ये बात को ध्यान में रखिएगा कि महिलाएं ज्यादा अंक लाएगी ना तो पुरुष का भी सीट ले सकती है, अगर ज्यादा वो अंक लाती है तो। ये नहीं है, ये इनका सीट आरक्षित कर दिया गया है, तो ये अपने दूसरे सीट पर भी फाइट कर सकती हैं, ये बात दिमाग में कभी भी बैठा कर रखिएगा, ठीक। गृह रक्षकों के लिए पचास परसेंट सीट आरक्षित रहता है, मीन्स कि इनको अगर कोई आपको होम गार्ड होगा पहले से तो उनको आसानी से एग्जाम निकाल सकते हैं, वो अपना बस कट ऑफ पार कीजिए, आप एग्जाम निकाल सकते हैं, ठीक। इस बात को ध्यान में रखिएगा, बहुत आसानी से कट ऑफ पार कर सकते हैं। साफ साफ दिया हुआ है कि इनका पचास प्रतिशत रिक्तियां भरी जाएगी, अगर मिलते हैं तो ये मिल ही नहीं पाते हैं, इसलिए आपको सीट जो होता है ये अदर को चला जाता है, ठीक। महिलाओं के लिए प्रावधान जो दिया हुआ है यहाँ पर साफ साफ दिया है, देखिए पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए तीन परसेंट आरक्षण है और जो बचेगा उसमें से संतानवे परसेंट आरक्षण में पैंतीस माफ कीजिएगा, जो बचेगा संतानवे परसेंट सीट उसमें से फिर पैंतीस परसेंट भी आपको आरक्षण कोटि में महिलाओं के लिए अलग अलग आरक्षित में रखा हुआ है, ठीक, ये याद रखिएगा। यहाँ पर देखिए ये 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 वाला पॉइंट ध्यान से पढ़िएगा। परंतु कि यदि बिहार अधिनियम तीन उन्नीस सौ बानवे धारा फोर तीन में निहित प्रावधान के अनुसार महिलाओं के लिए उपयुक्त पैंतीस परसेंट के अतिरिक्त यथास्थिति मेघानुसार भी महिलाओं की नियुक्ति की जाएगी। जो मैं बता रहा था इसे ध्यान से देखिएगा, ये आपको समझ में आ गया। कहने का मतलब कि अगर महिलाएं ज़्यादा नंबर लाएगी तो वो पुरुष का भी सीट ले जाएगी, इस बात को ध्यान में रखिएगा। और मेरिट किस पर बनेगा, तो मेरिट फिजिकल पर बनेगा, और फिजिकल में महिलाएं ज़्यादा नंबर लाती है तो फिर दिक्कत खड़ा तो होने वाला है पुरुष कैंडिडेट के लिए, इसके मेल कैंडिडेट के लिए। ये मैं बार बार बताता हूँ और यहाँ पर आप वीडियो रोककर अच्छे से ध्यान से पढ़ सकते हैं। ये साफ साफ लिखा भी गया है कि महिला उपयुक्त पैंतीस परसेंट के अतिरिक्त यथास्थिति के मेघानुसार महिलाओं की नियुक्ति की जा सकेगी, ठीक, मीन्स कि इनके अतिरिक्त भी की जा सकेगी, ठीक। तो जो कन्फ्यूजन में है कन्फ्यूजन दूर कर लीजिएगा, ठीक। काफ़ी ज़्यादा महिलाओं के लिए छूट मिल रहा है बिहार में पुलिस में, क्योंकि आपको पता है कि सबसे ज़्यादा भारत में अगर पुलिस की बात किया जाए तो महिलाएं बिहार में ही है, और इसे दो हज़ार तेईस तक कम से कम पैंतीस परसेंट कर लेना है। अभी तक पच्चीस परसेंट हो चुका है और आने वाले दो तीन भर्ती में पैंतीस परसेंट हो जाएगा और उससे ऊपर ही चला जाएगा, ठीक। इस बात को ध्यान में रखिएगा। बीएसएससी के भी भर्ती आ रहा है, उसमें भी महिलाओं को काफ़ी छूट मिलेगा, उसमें भी वो फायदा उठाएंगे। अब देखिए जो फ्रीडम फाइटर के पोता पोती नतनी इतना है, उनको भी दो परसेंट क्षैतिज आरक्षण मिलता है, तो वो भी जरूर जिक्र कीजिएगा अगर आपके पास है तो सर्टिफिकेट उर्टिफिकेट और आप है तो, ठीक, मतलब फ्रीडम फाइटर के पोता पोती नतना नतनी है तो।
कट ऑफ की तिथि जो है शैक्षणिक योग्यता के लिए भी मीन्स कि इससे पहले ही आपको पास भी होना चाहिए। जो आपको रिजल्ट मिलता है ना तो डेट होता है ना उसमें पासिंग डेट, तो ये वाला होना चाहिए, इससे पहले होना चाहिए, मतलब कि इसके बाद नहीं। ये नहीं कि एक ए, आपको एक सितंबर 2020 है पासिंग डेट उस पर लिखा हुआ है तो वो आपका मान्य नहीं होगा, ठीक है। एक अगस्त 2020 से पहले जितना पास है वो भर सकते हैं, या एक अगस्त 2020 से पहले जिनका एज बचा हुआ है वो भर सकते हैं, ठीक। और अब देखिए पूरा डिटेल्स तो मैंने बता दिया यहाँ पर, अब इसमें कुछ बचा हुआ नहीं है। आपको फॉर्म भरने में साढ़े चार सौ रुपया लग रहा है, ठीक। और जो S C S T candidate है उनको आपको एक, एक सौ बारह रुपया लग रहा है, बस इतना। फॉर्म भरते समय जो त्रुटि है वो त्रुटि को आपको ध्यान रखते हुए करना है। यहाँ पर देखिए साफ साफ दिया हुआ है कि प्रमाण पत्र मिलान के समय यदि इनमें से कोई भिन्नता पाई जाती है तो अभ्यर्थी की उम्मीदवारी रद्द कर दी जाएगी, ठीक। तो टेंथ में आपको जो मूल प्रमाण पत्र है उसी के आधार पर आपको मिलान होगा और सही सही मिलान किया जाएगा, ठीक। इस बात को ध्यान में रखिएगा। ये फॉर्म भरिएगा तो दो बात हमारा ऑलवेज ध्यान में रखिएगा तो खुश रहिएगा और कोई भी डाउट नहीं रहेगा। खुश रहने का मतलब कि बार बार आप कमेंट कर कर बाद में नहीं पूछिएगा कि ये दिक्कत हो गया वो दिक्कत क्या। सबसे पहले फॉर्म भरते समय चार चीज़ में कभी नहीं गलती होना चाहिए। एक तो डेट ऑफ बर्थ, दूसरा अपना कैटेगरी, तीसरा अपना नाम, चौथा अपना पापा का नाम, ठीक। इसमें कभी नहीं आपको गलती होना चाहिए। पांचवा जो पासिंग डेट है वो नहीं गलती होना चाहिए और सर्टिफिकेट नंबर नहीं गलती होना चाहिए, ठीक। ये सब गलती होता है तो फिर बाद में बहुत दिक्कत होता है, बाहर हो सकते हैं। और छोटा मोटा जो गलती होता है उसे इग्नोर किया जा सकता है, ठीक। जैसे गाँव के नाम में एक दो इधर उधर हो जाता है स्पेलिंग, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। पोस्ट के नाम में हो जाता है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक। लेकिन ये सब ध्यान में रखिएगा जो जो मैंने बताया, ये सब गलती नहीं होना चाहिए। अब चलिए आपके सवालों का जवाब मैं दे देता हूं कि आपका क्या क्या सवाल है और सभी सवालों के एक साथ मैं जवाब दे देता हूं। और सबसे पहला आपका सवाल था कि कैसा जॉब है। जॉब देखिए कांस्टेबल का जॉब कैसा होता है, सिपाही का। बस इसमें यह है कि फायरमैन मीन्स कि आपको जब कहीं आग लगता है तो आप दमकल, दमकल केंद्र का नाम सुने होंगे ना, तो ये घंटी बजाते हुए लोग जाते हैं, तो इसी में आपको ड्यूटी करना पड़ेगा एक सिपाही के पद पर। इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो जॉब आपका बहुत ही साधारण, बहुत ही अच्छा है, ठीक। कहाँ जॉब करना पड़ेगा, ज़्यादातर आपको शहर में ही जॉब करना पड़ेगा। इसमें सबसे यही खासियत होता है कि आप जिला में जॉब करेंगे, जिला में ही आपको ये सभी केंद्र मौजूद होते हैं, आपको फायर केंद्र, ठीक। तो इसका फायदा ये होता है। लड़कियों के लिए सेफ है कि नहीं, ये तीसरा सवाल पूछा हुआ था, लड़कियों के लिए सेफ है कि नहीं। बहुत ही सेफ है। इसमें जो अभी लड़कियों की भर्ती हो रहा है तो उसमें सेफ है, ये बात ध्यान में रखिएगा। और देखिए कोई भी चीज़ जो नया भर्ती होता है ना तो थोड़ा आपको सहना पड़ता है, ठीक। लेकिन इसमें आपको जिस तरीका से बिहार में अलग अलग आपको भर्ती हो रहे हैं उसमें लड़कियों को प्रधान में आपको छूट मिल रहा है, तो उसका फायदा उठाना चाहिए, नहीं तो बाद में जाकर बहुत ज़्यादा कंपटीशन टफ होने वाला है। ये सेफ ही है, ठीक। इसमें क्या करना पड़ता है, क्या करना पड़ता है, देखिए बाकायदा आपको ट्रेनिंग मिलता है कि अगर मान लीजिए कहीं पर देखिए ये आग बुझाने लोग गए हैं तो ये पूरा अपना जुट पुट पहन कर जाते हैं, ठीक। और इनको उसी समय बुलाया जाता है जब कहीं पर आग लगता है, ठीक। इस बात को ध्यान में रखिएगा। उम्र की गणना कब की जाती है, तो एक अगस्त दो हज़ार बीस से उम्र की गणना की जाएगी, यह साफ साफ आपके नोटिफिकेशन में दिया हुआ है, ठीक। Syllabus क्या होगा, Syllabus के लिए ये देखिए, ये आपको टैब पर जाना होगा। Syllabus के लिए देखिए Syllabus जो आपको देखना है आपको, तो ये देखिए, ये आप आइए यहाँ पर Syllabus वाला आप आइएगा, यहाँ पर देखिए Syllabus लिखा हुआ है और ये यहाँ पर भी देखिए Syllabus है आपको central selection board of constable, और ये वाला जो Syllabus है इसे डाउनलोड कर लीजिएगा। वैसे कल विस्तृत में जानकारी देने वाला हूँ Syllabus के बारे में।
मेरिट लिस्ट किस पर बनेगा? फ़िज़िकल पर बनेगा भैया, साफ़ साफ़ जान लो, फ़िज़िकल पर बनेगा। आरक्षण किसके लिए है? तो टोटल जो सौ सीट मान लीजिए है, इसके हंड्रेड सीट मान लो है, तो उसमें से तीन सीट आपको जो सीट है आरक्षित है किसके लिए, तो वो आपको पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए, और फिर उसको अब उसके बाद जो संतानवे परसेंट सीट बचता उसमें से पैंतीस परसेंट सीट रिजर्व है। बाकी अपने कैटेगरी में जैसे कोई एस है, एस टी है, ई है, आपको बी सी सेकेंड है, ये सब जो भी है अपना कैटेगरी डालिएगा। ई डब्ल्यू एस वाले भी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी डालिएगा तो फायदा में रहिएगा, क्योंकि अपने कैटेगरी में कट ऑफ कम जाता है। फिजिकल में कट ऑफ कितना जाएगा इस पर मैं आपको कोई जवाब नहीं दे सकता हूँ, ठीक, लेकिन आपको रिटर्न में कट ऑफ कम जाता है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। सभी लोग गुमराह नहीं होना है, कोई बोले कि ई डब्ल्यू एस में आपको बहुत कम सीट है उसी में आप रह जाइएगा, तो ऐसा नहीं है। आप ई डब्ल्यू एस में डालिएगा तो आपको जो फोर्टी परसेंट सीट होता है अनारक्षित, उसमें भी आप फाइट कीजिएगा, ठीक। योग्यता क्या है? योग्यता एक इसका टेन प्लस टू है, और Syllabus किस पर पैटर्न पर है, तो टेंथ पर है, ये बात ध्यान में रखिएगा। वेतनमान क्या है, तो लेवल थ्री का जॉब है। अब मैं आपको एवरेज बताता हूं, अब ये मत बैठ जाइएगा कैलकुलेटर लेके, तो नहीं इसमें तो इकतीस हज़ार मिलता है, बत्तीस हज़ार, मैंने एवरेज बताया कि तीस से इकतीस हज़ार आपको फर्स्ट पेमेंट आपको मिलता ही है, ठीक। अब इसमें देखिए अदर स्टेट वाले फॉर्म भर सकते, ऑब्वियसली सी बात है अदर स्टेट वाले भी फॉर्म भर सकते हैं और भरते भी हैं, पिछली बार भी भरे थे, तो ये अदर स्टेट वाले भी फॉर्म भर सकते हैं, ठीक, इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, जितना बताया मैं ध्यान से उसे आपको देखते चलना है, ठीक। तो जितना आप द्वारा पूछा गया था I think मैं सभी का जवाब दे दिया, और अभी भी कोई बचा हुआ है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। कल आपको सुबह Syllabus भी मिल जाएगा इस पर, और सेट भी मैं शुरू कर दूंगा एक से दो दिन में इस पर, ठीक। कोई चिंता नहीं करना है, बड़ी दिन बाद ये भर्ती आ रहा है, 2012 के बाद सीधे इस समय भर्ती आ रहा है, काफ़ी लड़के इंतजार भी कर रहे थे, तो मैं तैयारी भी मन से आपको कराने वाला हूँ, बस आप लोग मन से तैयारी करते रहिएगा। हाँ, CSBC से भी ये आग्रह होगा कि कम से कम इसका पेपर आउट ना हो जाए और अच्छे तरीके से कड़ाई से एग्जाम लिया जाए, तभी इसका फायदा होने वाला है। अब यहाँ पर मैं जानकारी दे दूँ कि अगर दो हज़ार बीस पुलिस की तैयारी आप कर रहे हैं, दो हज़ार बीस वाला जो भर्ती आया है चौरासी सौ पंद्रह पोस्ट पर, और उसकी एग्जाम जो होने वाला है चौदह मार्च और इक्कीस मार्च को होने वाला है, अगर उसकी आप भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो उसका पैंतीस full mock test आप लगा सकते हैं, और वहीं से आप टेस्ट लगाइएगा, Syllabus के अकॉर्डिंग आपको टेस्ट है, और आपको वहाँ पर रैंक भी आप देख सकते हैं। तो कैसे टेस्ट लगाइएगा चलिए उसके बारे में मैं जानकारी दे देता हूँ, और उसके बाद जो भी आपका डाउट बचता है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, और टेस्ट लगाने में कोई दिक्कत होता है तो Whatsapp number भी मैं आपको देता हूँ, वहाँ पर आप जानकारी दे सकते हैं। मात्र आपको एक सौ इक्यावन रुपये में पैंतीस full mock test मिल रहा है, जो कि कहीं नहीं मिलेगा, Syllabus के अकॉर्डिंग मिलेगा, ठीक। तो चलिए मैं बताता हूँ कैसे टेस्ट आप लगा सकते हैं।
अगर आप बिहार पुलिस कांस्टेबल 2020 का फॉर्म भरे हैं, जिसका एग्ज़ाम 14 मार्च 2021 तथा 21 मार्च 2021 को कंडक्ट कराया जाएगा बिहार के अलग अलग परीक्षा केंद्रों पर, तो आप full mock test लगा सकते हैं। 35 full mock test मात्र एक सौ इक्यावन रुपया में आप लगा सकते हैं, जिसका सभी क्वेश्चन जो होगा वो Syllabus पर आधारित होगा। और इसमें आपको क्या क्या विशेषता मिलने वाला है, तो सबसे पहले हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको प्रश्न होगा, ठीक। साथ में स्कोर के साथ आपका रैंक भी दिखाई देगा, आप अपना स्कोर के साथ रैंक देख सकते हैं कि कितने लोगों में आपका कितना रैंक है, और काफ़ी लड़के टेस्ट लगा भी रहे हैं तो आपको भी लगाना चाहिए, ठीक। फिर इसके बाद सभी प्रश्न का विश्लेषण होगा, एक एक प्रश्न पर पॉइंट वाइज विश्लेषण दिया हुआ है, जो कि उस पॉइंट भी आपको इंपॉर्टेंट होगा, वहाँ से भी क्वेश्चन आपके बन जाते हैं एग्जाम में, ठीक। आगे चलते हैं, फिर यहाँ पर सभी डाउट का जवाब तुरंत दिया जाएगा। अगर कोई क्वेश्चन में आपको डाउट है तो उसी समय विद इन पाँच मिनट के अंदर आपको जवाब दे दिया जाएगा, अगर उस क्वेश्चन में अगर आपको डाउट लगता है तो। साथ में ये भी ध्यान में रखिएगा कि घर बैठे इसकी तैयारी आप बिहार पुलिस कांस्टेबल के कर सकते हैं। तो तीस full mock test में जरूर ज्वाइन कीजिएगा, मात्र एक सौ इक्यावन रुपया में है। इसमें कैसे आप ज्वाइन कर सकते हैं, इसके लिए आपको क्या करना होगा कि अपने प्ले स्टोर से एग्जाम्स टुडे ऐप्स जो है वो डाउनलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर लोगो देख लीजिए, एग्जाम्स टुडे चौदह एम बी का ऐप्स है और आसानी से मिल जाएगा, ठीक। और यहाँ पर क्या करने का पड़ेगा, डाउनलोड कर कर आपको बिहार एग्जाम्स वाला जो सेक्शन है इसमें आना पड़ेगा। और इस सेक्शन में आइएगा तो ये नीचे देखिए, ये जो टेस्ट चल रहा है यहाँ पर बिहार पुलिस कांस्टेबल, ठीक, 2020 के लिए टेस्ट स्टार्ट हो चुका है और बिहार दरोगा 2020 का भी टेस्ट स्टार्ट हो चुका है। बिहार पुलिस कांस्टेबल का आपको 35 full mock test मात्र एक सौ इक्यावन रुपया में आप लगाइएगा, जिसमें 100 क्वेश्चन होगा और टाइमिंग के अकॉर्डिंग आपको सेट किया होगा, ठीक। टाइम भी उस पर दिखाएगा आपको, तो परीक्षा हॉल वाला आपको अनुभव होगा। वैसे ही बिहार दरोगा में भी काफ़ी स्टूडेंट इनरोल है, ये भी अगर तैयारी आप कर रहे हैं तो इसमें भी इनरोल कर सकते हैं और इसकी भी तैयारी आप कर सकते हैं तीस full mock test मात्र सौ रुपया में, ठीक। तो इसमें जरूर इनरोल कीजिएगा। और अगर डेली क्यूज़ लगाना चाहते हैं तो यहाँ से डेली क्यूज़ भी लगा सकते हैं। यहाँ पर देखिए बिहार एग्जाम्स वाला में है, फ्री में क्यूज़ लगा सकते हैं। अगर कोई भी दिक्कत होता है डाउनलोड करने में या कोई भी परेशानी होती है तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक नंबर मिलेगा, वहाँ पर मैसेज कीजिएगा तो आपको पता चल जाएगा कोई भी अगर परेशानी होती है तो, ठीक। तो अगर बिहार पुलिस कांस्टेबल या बिहार दरोगा की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से ज़रूर आपको इनरोल करना चाहिए और सबके साथ में अगर टेस्ट लगाइएगा तो आपको अनुभव भी होगा कि कितना टफ कंपटीशन है, क्योंकि इतने ज़्यादा लोग इतने कम सीटों पर हैं, ठीक। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, कोई भी मन में डाउट है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।